हेलो एवरीवन, आज है थर्टींथ जून और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं पेंट इंडस्ट्री से जुड़ी हुई दो दिग्गज कंपनियों के बारे में। एक तो भैया इस सेक्टर का बादशाह है, ज़्यादातर मार्केट कैप्चर जो है वो इसी कंपनी ने किया है, वो है Asian Paints. दूसरा है भैया Berger Paints. दोनों के शेयर प्राइस में गिरावट है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि खरीदारी के मौके हैं कि नहीं, है तो कहां पर है और क्या चीज़ें आपको यहां पर ध्यान में रखनी चाहिए। तो वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं Asian Paints के साथ, दिग्गज के साथ ही हम जाते हैं। पहले दो हज़ार छह सौ पैंसठ रुपये का शेयर है, एक महीने में टूटा जरूर है, ये तीन हज़ार एक सौ पचहत्तर के करीब था, टूट के बिखरा है और अभी देखो अभी और टूटेगा थोड़ा बहुत। ये एक साल में अगर आप देखो तो दस परसेंट की गिरावट है। जो हाई इसने बनाया था वो तीन हज़ार पाँच सौ पचहत्तर के करीब था, उसके बाद ये बहुत ज़्यादा टूट के बिखर गया था, ये दो हज़ार सात सौ रुपये तक भी गया था। और ये तब का वक्त है जब रशिया और यूक्रेन का क्राइसिस चल रहा था और ऐसे में एक्सपेक्टेड था कि भैया क्रूड ऑयल की जो कीमत है वो बढ़ सकती है, जिसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है और टूट के बिखरा जरूर ये शेयर, लेकिन फौरन बाउंस बैक आया, शार्प बाउंस बैक आया। अब दोबारा उससे भी नीचे टूट गया है Asian Paints का शेयर। यहां पर पांच साल की मैं बात करूं तो कोविड के वक्त भी अगर हम देखें तो ये पंद्रह सौ के आसपास ट्रेड कर रहा था दो हज़ार बीस में जब कोविड आया था इंडिया में। उसके बाद बड़ी रफ्तार इसने दिखाई थी। आप देख सकते हैं कि पाँच साल पहले दो हज़ार सत्रह में ये एक हज़ार पैंतालीस रुपये का तो शेयर था, तेज़ी बनी थी, तीन हज़ार पाँच सौ रुपये से भी ऊपर निकला था। अब ये टूट रहा है और ये वाकई में बड़ी गिरावट है। पाँच साल में पहली बार इतनी बड़ी गिरावट आई है। इससे पहले अगर ऐसी गिरावट की अगर हम बात करने जाए तो वो शायद दो हज़ार आठ वाला जो, जो दौर था तब देखने को मिली थी, लेकिन अभी उसके बाद अगर देखेंगे तो बड़ी रफ्तार इसने दिखाई भी है और उम्मीद करते कि यहाँ से अगर ये टूट भी रहा है तो एक लेवल पर आएगा जहाँ पे इसको सपोर्ट देखने को मिलेगा और दोबारा ये भागेगा। हम इसके पी रेशियो की भी बात करेंगे, लेकिन Asian Paints देखा जाए तो लार्ज कैप शेयर है, ढाई लाख करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देखें तो सोलह लाख के आसपास देखने को मिल रहा है। कंपनी का रेवेन्यू कम हुआ है दिसंबर के मुकाबले, ठीक है। आठ सौ पचास करोड़ का रेवेन्यू मार्च में, सॉरी प्रॉफिट मार्च में हुआ है, जो दिसंबर में था हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का। और रेवेन्यू जो पिछले क्वार्टर मतलब जो, जो दिसंबर में आठ हज़ार पाँच सौ सत्ताईस करोड़ का था वो मार्च क्वार्टर में हुआ है सात हज़ार आठ सौ नब्बे करोड़ का। यहाँ पर अगर हम Asian Paints को लेकर बात करने जाए तो Asian Paints में बेचने की सलाह कोई नहीं दे रहा है, मैं भी नहीं दूंगा, क्योंकि जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है वो पहली चीज़ महंगा तो नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप एक साथ जाके बहुत बड़ा शेयर भी खरीद लो। यहाँ पर कंपनी की मैं बात करूं तो दो हज़ार बाईस में सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू था इनका, जो 2021 में 21,712 करोड़ का था फाइनेंशियल ईयर में, वो फाइनेंशियल ईयर 2022 में 29,101 करोड़ का हो गया। तो बहुत बड़ा जंप आया था इनके रेवेन्यू में और प्रॉफिट में भी आपको देखेंगे तो थोड़ी सी गिरावट थी। जाहिर सी बात है गिरावट की वजह थे मार्जिन्स, जो क्रूड ऑयल की जो कीमतें बढ़ रही थी जिसकी वजह से इनके मार्जिन कम हो रहे थे, और यही वजह थी कि 2021 में जो इनका प्रॉफिट 3,175 करोड़ से भी ज़्यादा का था वो 2022 में 3,055 करोड़ के आसपास रहा। तब वो भी तब जब इनके रेवेन्यू में बहुत बड़ा जंप था, लेकिन फिर भी यहाँ पर कम हुआ। Asian Paints में अगर हम देखें तो ये लॉन्ग टर्म का खिलाड़ी पहली चीज़ क्यों है, तो अगर आप देखो तो 2021 में इसने दो बार आपको डिविडेंड पे किया है, चौदह रुपये पे पचास पैसे और तीन रुपये पैंसठ पैसे। बाईस में अनाउंस किया है पंद्रह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड। यहाँ पर बोनस की बात की जाए तो कंपनी ने 2003 में आखिरी बार बोनस दिया था, उसके बाद कोई बोनस अभी तक मिला नहीं है Asian Paints में। स्प्लिट की बात करें तो 2013 में स्प्लिट हुआ था ये, ठीक है, तो वो भी होनी चाहिए आपकी नज़र यहाँ पर। Asian Paints में अगर देखें तो according to money control user 38% analyst कहते हैं खरीदारी करो, 85 का इसका पी है जो कि ज़्यादा है क्योंकि सेक्टर पी 12 के आसपास है। लेकिन अगेन Asian Paints इतने हाई पी पर पहले से ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर 2018 की बात करें तो जो इसका पी था वो 52 का था। अब जिन लोगों को वो ज़्यादा लग रहा था तो भैया आज ये उससे ज़्यादा है। यहाँ पर आप देखिए कि 66 का पी था 2019 में, 2020 में इसका पी कम हुआ था कोविड के वक्त 59 पर आया था, लेकिन दोबारा बाउंस बैक किया और 2022 में ये पहुंच गया 97 पर और अभी 85 के आसपास ट्रेड कर रहा, मतलब इसका जो पी है अभी थोड़ा और करेक्शन आ सकता है यहाँ पर, इसका पी में थोड़ा सा और करेक्शन आ सकता है। और अगर 80 के नीचे के पी के ऊपर ये शेयर ये आपको मिल रहा है 75 के आसपास अगर इसका पी हो जाता है और वहाँ पर अगर ये मिलता है तो पहली चीज़ तो ये कि महंगा नहीं होगा ये उस प्राइस पर। Asian Paints डेफिनेटली अच्छी कंपनी है, बेहतरीन कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए दमदार कंपनी है। 2500 रुपये के नीचे अगर मिलता है खरीदारी के मौके बन सकते हैं, लेकिन मार्केट थोड़ा सा अनस्टेबल है तो ऐसे में किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स नहीं खरीदने चाहिए, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी आपको ऐड करते रह-, रहनी चाहिए, लेकिन हाँ ऐड करते रहनी चाहिए, खरीदारी करती रहनी चाहिए यहाँ पर, क्योंकि देखो मार्केट जब भी टूटता है खरीदारी के ही मौके बनते हैं, तो वो आपकी नज़र होनी चाहिए। दूसरा बर्जर पेंट, दमदार कंपनी है ये भी, यहाँ पर देखें तो 575 के आसपास है और ये भी भाई साहब एक महीने में 10% तक टूट चुका है। ये 565 तक गया था, ये बाउंस बैक कर गया, वापस टूट रहा है। एक साल की अगर हम बात करें तो, तो तब तो इसमें 30% की गिरावट है।
कहाँ से टूट कर आया है? 865 से, और ये लगातार टूट रहा है। बीच बीच में अगर तेज़ी भी बनी तो टूटता चला गया ये। इवन पाँच साल की भी अगर हम बात करें तो 128 परसेंट का बढ़िया ग्रोथ ज़रूर नज़र आया है यहाँ पर। आप देखिए ढाई सौ रुपये का ये शेयर था, ठीक है। कोविड के वक्त ये भी टूटा था, लेकिन दोबारा बाउंस बैक कर गया, बहुत बड़ा बाउंस बैक कर गया ये, और अब दोबारा गिरावट आई है और यहाँ पर मौके ज़रूर बन सकते हैं। अगर हम इसका मैक्सिमम चार्ट भी देखें तो भाई साहब तेज़ी बढ़िया है, बिल्कुल Asian Paints वाला चार्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बर्जर पेंट में अगर आप देखोगे यहाँ पर तो कंपनी लार्ज कैप ये भी है, 56,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम इसका बहुत कम है, 11 लाख के आसपास नज़र आया है। रेवेन्यू इनके Asian Paints की तरह ही है। Asian Paints में दिसंबर के अच्छे थे, मार्च के अच्छे नहीं थे, रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों ही, यहाँ पर भी वही खेल है। और यहाँ पर अगर बात करने जाओ बर्जर पेंट को लेकर तो बर्जर पेंट में according to money control user हर कोई कह रहा है खरीदारी करो, डेफिनेटली खरीदारी के मौके भी है यहाँ पर। इसके भी रेवेन्यू में बढ़िया जंप आया है। आप देखो जो जो इनका रेवेन्यू एक साल मतलब पिछले साल 6,817 करोड़ का था, वो 8,760 करोड़ तक पहुंच गया। और जो प्रॉफिट अगर हम देखें तो यहाँ तो प्रॉफिट में भी जंप है, 725 करोड़ का प्रॉफिट 832 करोड़ पर है। और यहाँ पर इसके डिविडेंड की बात करने जाए हम तो डिविडेंड हालांकि कोई खास पे नहीं कर रहा है, बहुत ही कम डिविडेंड है इसका। दो रुपये अस्सी पैसे का डिविडेंड पिछले साल पे किया था, इस साल अभी तक तो कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई है। यहाँ पर बर्जर पेंट में देखा जाए तो भैया 67 का पी है और सिर्फ 12% एनालिस्ट ही यहाँ पर खरीदारी की बात कर रहे हैं। बर्जर पेंट में होल्डिंग्स की अगर हम बात करें, शेयर होल्डिंग्स की बात करें तो तकरीबन 75% की होल्डिंग प्रमोटर लेकर बैठे हैं, 0.86 म्यूचुअल फंड, 2.55 डोमेस्टिक, 1.29 एफआईज और 10.32% की होल्डिंग रिटेल और अदर पार्टीज के पास देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर अच्छी खासी होल्डिंग कह सकते हो कि प्रमोटर और बड़े फंड हाउसेस लेकर बैठे हुए हैं। बर्जर पेंट्स की मैं बात करूँ तो इसके भी पी में बढ़िया बढ़िया तेजी आई थी, जबकि Asian Paints में क्या था कि पी बीच में टूटा था, ठीक है, लेकिन यहाँ पर लगातार बढ़ रहा था, पी 100 तक चला गया था और अब टूटा है पी इसका। और थोड़ा और फर्दर करेक्शन आपको यहाँ पर और नीचे भी देखने को मिल सकते हैं। बर्जर पेंट मेरे हिसाब से अगर ये शेयर आपको 550 के नीचे मिलता है खरीदारी के मौके बनेंगे, लेकिन जैसे कि मैंने पहले कहा कि मार्केट देखो थोड़ा सा अनस्टेबल है और अभी फेड्स की मतलब जो यूएस फेड्स की तरफ से अभी तक अनाउंसमेंट नहीं की गई है रेट हाइट को लेकर, लेकिन चर्चा ज़रूर है कि 0.5 से लेकर 0.75 तक बढ़ा सकते हैं और अगर वो अनाउंसमेंट हो गई तो थोड़ी और करेक्शन आपको देखने को मिल सकती है। हालांकि ऑलरेडी मार्केट उस चीज़ को याद करके ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा गिरावट दिखा ही रहा है आज के दिन में।
तो तब थोड़ी बहुत करेक्शन देखने को मिलेगी और नीचे की तरफ खरीदारी के मौके भी होंगे। तो देखो बाजार टूट रहा है तो खरीदारी के मौके बनेंगे, शॉपिंग के मौके बनेंगे और अच्छी कंपनी पर नज़र होनी चाहिए आपकी। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Asian Paints और Berger Paints दोनों में से आप किस कंपनी को पसंद करते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.